पिछले वीडियो में मैंने आपको Telegraf लाइब्रेरी का थोड़ा सा ओवरव्यू दिखा दिया था कि Telegraf लाइब्रेरी कैसे वर्क करती है, लेकिन मुझे लगता है कि आप उससे ज़्यादा कुछ अच्छे से समझे नहीं होंगे। अब इस वीडियो से मैं आपको सारी जानकारी ए टू जेड स्टार्टिंग से प्रोवाइड करने वाला हूँ, जिससे आप अगर जो भी चीज़ें उसमें नहीं भी समझे थे वो अब इन वीडियोस से आप समझने लगोगे। और उसके बाद में हम नेक्स्ट वीडियो में इवेंट्स पढ़ेंगे और उसके बाद में हम लिसनर्स पढ़ेंगे और भी कई सारी चीज़ें फिर बाद में देखेंगे, जिनको एक एक करके स्टेप बाय स्टेप हम आपको सारी चीज़ें इसमें Telegraf और telegram कैसे इसको बॉट बनाना है अपना, कैसे कोडिंग करनी है, क्या-क्या करना है, क्या-क्या चीज़ें होती हैं इनमें, सब चीज़ें मैं एक एक करके बताऊंगा। आज के वीडियो में हमको बेसिक वर्कफ्लो समझना है कि telegram मैसेजेस को प्रोसेस कैसे करता है, यानी वो कहाँ से कहाँ कैसे करके भेजता है और किसको कब दिखाता है, कैसे दिखाता है, क्या होता है, कहाँ जाता है मैसेज, सारी चीज़ें हम इस वीडियो में देखने वाले हैं, जिसके लिए मैंने ये फ़ोटो आपके लिए स्पेशली डिज़ाइन किया है, जिससे मैं आपको telegram का वर्कफ्लो समझा सकूं और bot api का यूज़ आपको अच्छे से समझा सकूं। तो सबसे पहले हम इन सारी चीज़ों को समझ लेते हैं कि ये सारी चीज़ें हैं क्या। तो सबसे पहले हम इधर से चलते हैं। तो इधर आपको ये दो मोबाइल दिख रहे होंगे, एक ये मोबाइल और एक ये मोबाइल, जिनमें मैंने इसमें दिखाया है कि ये telegram ऐप है। यहाँ पर मैंने लिखा है telegram ऐप है जो इन मोबाइल में ओपन है। जैसे कि इस मोबाइल को सिद्धार्थ चलाता है और इस मोबाइल को विमल चलाता है। तो सिद्धार्थ क्या करना चाहता है, सिद्धार्थ विमल को मैसेज करना चाहता है telegram के ज़रिए। यहाँ पर ये जो सिद्धार्थ है जिसने telegram ऐप को ओपन किया है, वो डायरेक्ट विमल को मैसेज नहीं कर सकता है। तो चलो इसका कारण और सारी चीज़ें अच्छे से समझते हैं, क्यों नहीं कर सकता है और कैसे करेगा। अगर ये ऐसे नहीं करेगा तो कैसे करेगा फिर। देखो, जब कोई भी मैसेज हम telegram ऐप पर send करते हैं तो वो जो मैसेज होता है वो एक इवेंट होता है। जैसे कि मैंने बोला हाय, तो हाय एक मैसेज है जो एक इवेंट के ज़रिए गया telegram के सर्वर पे। ये telegram का क्या है, जहाँ पर telegram के सारे मैसेजेस आते और जाते हैं और स्टोर भी होते हैं, यानी उनको आप फ्यूचर में बाद में भी देख सकते हो, इसीलिए यहाँ पर स्टोर भी होते हैं। सबसे पहले सिड क्या करेगा, telegram ऐप पर हाई लिखेगा, तो वो जो हाई मैसेज होगा वो एक इवेंट होगा जो कि telegram के सर्वर पे जाएगा। और telegram का सर्वर क्या करेगा, ये जो सिड ने विमल को मैसेज भेजा होगा वो यहाँ पर Telegram server के ज़रिए विमल के मोबाइल में आएगा। और विमल के मोबाइल में कैसे आएगा, यहाँ पर ये जो telegram ऐप है वो लगातार सारे मैसेजेस को फेच करती रहती है Telegram server से और यहाँ पर Telegram server को सारे मैसेज भेजती रहती है। टेलीग्राम ऐप यहाँ पर क्या करती है कि यहाँ पर लगातार सारे मैसेजेस को फेच करती रहती है, देखती रहती है कि कहीं कोई सर्वर पे मेरे लिए कोई मैसेज तो नहीं आया है। अगर मैसेज आया है तो उसे तुरंत फेच करके यहाँ पर दिखा दिया जाता है। जैसे कि विमल ने यहाँ पर कोई भी मैसेज कर दिया तो वो क्या करेगा, ये एक इवेंट बन के जाएगा और जिसको भेजना होगा, जैसे कि इसके लिए होगा तो इसको दिख जाएगा और किसी के लिए होगा तो और किसी के पास चला जाएगा। अब यहाँ पर ये चीज़ क्या है, ये चीज़ है हमारा बॉट का सर्वर, यानी जो हम यहाँ पर बॉट बनाने वाले हैं उसका यहाँ पर सर्वर। हम यहाँ पर अपना खुद का सर्वर कोड करने वाले हैं जो कि टेलीग्राम के सर्वर से हमारा सर्वर कम्युनिकेट करेगा। जैसे कि सिद्धार्थ और विमल दोनों ने मिलकर एक ग्रुप बनाया जिसमें ये दोनों हैं और मेरा बॉट है। तो यानी अगर सिद्धार्थ ने ग्रुप में कोई भी मैसेज भेजा तो वो किसको किसको जाएगा, एक तो विमल को जाएगा और दूसरे मेरे बॉट को जाएगा। क्योंकि मेरा बॉट भी उस ग्रुप में है इसलिए मेरे बॉट को भी वो मैसेज पता होगा। मेरा बॉट क्या करेगा, वो मैसेज मेरे को मेरे सर्वर पे फॉरवर्ड कर देगा। अब मेरा सर्वर क्या करेगा, मैंने जिस तरह से भी उसको कोड किया होगा वो मेरा सर्वर उस तरह से उसको देखेगा और अगर जिस तरह से भी उसको रिप्लाई करना होगा वो तुरंत उसका रिस्पॉन्स कर देगा। जैसे मान लो सिद्धार्थ ने उस ग्रुप में बोला हेलो गाइज, तो अब यहाँ पर विमल तो कुछ देर बाद ही में रिप्लाई करेगा क्योंकि ये तो मशीन नहीं है, आ, ये तो इंसान है ना। <laughs> तो अगर जब देखेगा तभी तो रिप्लाई करेगा, ये जब रिप्लाई करेगा तब रिप्लाई करेगा। लेकिन हमारा बॉट क्या करेगा, हमारे बॉट के पास तुरंत मैसेज जाएगा हेलो गाइज। अगर मैंने अपने बॉट के सर्वर में ये लगाया होगा कि अगर कोई हेलो गाइज बोले तो उसका रिप्लाई हाई में कर दो, तो यहाँ पर मेरा बॉट क्या बोलेगा सिद्धार्थ को, हाय। तो ऐसे होते हैं यूजर्स, बॉट और टेलीग्राम के बीच कम्युनिकेशन। यानी ये समझ लो कि हम Telegram server जो जिसको हम टेलीग्राम ही बोल सकते हैं, जिससे क्लाइंट्स, इनको हम क्लाइंट्स बोल सकते हैं, जो टेलीग्राम की ऐप होती है उसको क्लाइंट बोल सकते हैं। यानी ये जो क्लाइंट्स है, ये क्लाइंट है, ये क्लाइंट है, ये क्लाइंट है, ये सब इस सर्वर से कम्युनिकेट करते हैं, तब जा कर के इनको एक दूसरे से रिस्पॉन्स यानी एक दूसरे से बात कर पाते हैं। यानी ये इंटरमीडिएट का काम करता है सबके बीच में। अगर इसने कोई मैसेज भेजा तो किसको भेजना है वो ये डिसाइड करता है, और इसको तो जो मैसेज जाएगा उसका तुरंत ये रिप्लाई करेगा, अगर इसको रिप्लाई करना होगा, अगर नहीं करना होगा तो कुछ भी नहीं करेगा। यानी इसको तो ऐसा समझो कि ये खुद ही ऑटोमेटेड मशीन है जो हम लोग कोड करेंगे, यानी ये हमारा खुद का सर्वर है।
ये है टेलीग्राम का बेसिक कम्युनिकेशन का फ्लो। तो आशा करता हूँ इस वीडियो में आप टेलीग्राम के बारे में अच्छे से समझ गए होंगे कि टेलीग्राम कैसे वर्क करता है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम इवेंट्स के बारे में देखने वाले हैं कि किस किस तरह के इवेंट हम लोग यहाँ पर टेलीग्राम को दे सकते हैं और उन इवेंट्स को ये बॉट कैसे सुनता है, तो ये सारी चीज़ें हम जानेंगे। और अगर चैनल पे आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ऐसे ही वीडियोस सबसे पहले देख पाने के लिए। Thanks for watching.